प्रकाश पोहरे जी, क्या ये मजबूरी का उठाया हुआ कदम है? अनम्यूट करना पड़ेगा अपने आपको सर।
नहीं, मजबूरी का कदम तो ये हो नहीं सकता, क्योंकि पवार साहब का अभी तक के जो कुछ रेपुटेशन या उनका जो भी पार्टी में वजन है या उनके घर में भी जो उनका कहने का मतलब एकदम ये है, सारे पवार के बीच में उनके प्रति जो भी आदर है या सबका उनका जो एकदम इंटैक्ट ये है, या वो दादा रहे या फिर उनकी लड़की रहे या बाकी के भी सारे लोग रहे, और उसके बाद में ncp के अंदर की जो भी वहां की नेता मंडली है, जयंत पाटिल हो या अपने प्रफुल्ल भाई हो, तो ये तो क्या है कि उनको भी पता है कि sharad pawar है तो राष्ट्रवादी है और तो ही ये महाराष्ट्र में कोई सुनने वाला और वो हिसाब से सारी बातें हैं। तो मुझे तो कुछ लगता नहीं है, जिस तरीके से कांग्रेस के अंदर राहुल गांधी है उसी तरीके से ncp के अंदर पवार साहब की साख है और उनकी रिक्वायरमेंट भी है और उनका वो हिसाब से वजन भी है और पार्टी के सारे लोगों को पता है कि इनके सिवा पार्टी चल नहीं सकती। तो ये पार्टी के अंदर का तो ये हो नहीं सकता कि ये नहीं होना कोई दूसरा होना वगैरह, और ऐसा कोई दूसरा नेता है भी नहीं वो पार्टी के अंदर की जो इतना बड़ा चलाएगा और वो हिसाब से सारों को आ, क्या बोलते हैं उसको, एक ग्लू बन के सबको साथ में लेके चलेगा। तो ये मजबूरी वगैरह की तो बात नहीं है, लेकिन एक बात जरूर है कि इसके अंदर कोई खेल तो जरूर है, ये हमको मानना पड़ेगा। और जिसका जिक्र आपने किया है कि अभी ये जो सुप्रीम कोर्ट से जो सोलह एमएलए के बारे में जो भी अभी हो सकता है कि निर्णय आने का संकेत कुछ मिले होंगे, और ये बात तो बिल्कुल जरूर है कि चंद्रचूड़ साहब का अभी तक के जो रिपोर्टेशन है वो हिसाब से इसके अंदर कुछ ना कुछ तो जबरदस्त डिसीजन आएगा। और उसका उसके लिए अभी दो ही ये है, एक तो फिर मिड टर्म लेने पड़ेंगे क्योंकि ये सत्ता में नहीं रहेंगे तो मिड टर्म लो, या फिर सब लोगों ने एकत्रित आके वापिस से एक नया प्रयोग करो। तो हो सकता है कि वो प्रयोग जो है बीजेपी के साथ में भी हो सकता है या पुराने जैसा ये भी हो सकता है जिस तरीके से पहले महाविकास आघाड़ी बनी, या फिर ये भी अगर या ajit pawar अगर समझ लो बीजेपी के साथ में गए, जैसी की कुछ न्यूज चल रही है कई दिनों से, तो मैं ऐसा समझता हूं कि ये सारे के ऊपर का एक जवाब या कुछ प्लानिंग या एक व्यूह रचना, ये सारे इसके पीछे रह सकता है, ये ऐसा मेरे अटकले है।
प्रकाश जी, क्या ajit pawar बिल्कुल sharad pawar के कब्जे से बाहर है? क्योंकि उनके अपने भतीजे, अगर कोई ncp का कोई दूसरा नेता अगर बगावत करे, ncp का कोई दूसरा नेता अगर बीजेपी के साथ जाने की बात करे तो समझ में आती है। उनका अपना खून, उनके अपने परिवार का आदमी वही बीजेपी के साथ जाने की बात अगर करने लगे, उसके बारे में ऐसी अटकलें भी लगे, तो क्या अजीत दादा पवार ही वो शख्स है जिसकी वजह से sharad pawar को इस्तीफा देना पड़ा है?
<laughs> आशुतोष जी, ऐसा है, जो महाराष्ट्र में रहते हैं वो पवार साहब को तो पूरा जानते हैं, ऐसा नहीं है तो पूरा भारत उनको जानता है। और उसके बाद में दादा कोई sharad pawar के खिलाफ में जाने की कोई कोशिश करेंगे या डेयरिंग करेंगे, ये शक्यता मुझे पांच परसेंट भी नहीं लगती, ये हो ही नहीं सकता। एक बात समझिए, क्योंकि दादा को भी पता है, he is also very mature politician, उनको पता है तो कि पवार साहब है तो सारा एकत्रित है और पवार साहब है तो सारा उनको सपोर्ट है। तो ये इसको ये ऐसा हो ही नहीं सकता, पहली बात तो। लेकिन एक बात जरूर है कि इसके पीछे राजनीति बहुत तगड़ी है और मैं ऐसा समझता हूँ कि फिलहाल के अंदर में जो थोड़ा सा डीफोकस हो गया, जैसे सत्यपाल मलिक जी अभी फोकस में आ गए, उसके बाद में राहुल गांधी चर्चा में है, तो उसी तरीके से क्या बोलते हैं, चर्चा के फोकस में रहने के हिसाब से, क्योंकि ये बात तो आपने देख लिया, जैसा उन्होंने राजीनामे की बात कर दी तो उस तरीके से इमीडिएटली सारा मीडिया जो है, सोशल हो या प्रिंट हो या अपना ये भी हो, सारा का सारा पवार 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 करने लगा और उसके बाद में एक कुछ बवाल आया। तो ये पवार साहब को पता है कि how to come into news and how to remain in news. ये तो <laughs> पवार साहब को जो लोग जानते हैं उसके बारे में हम लोग कह सकते हैं।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।